जय श्री हरि। Spiritual gyan में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज की वीडियो में जिस कथा को हम सुनने वाले हैं वो है श्री कृष्ण का मुंडन संस्कार। प्राचीन काल में व्रज के लोगों का मुख्य व्यवसाय गोचारण था, इसलिए मुख्य व्यवसाय से संबंधित कुछ वर्जनाएं भी थीं। अब इसे वर्जनाएं कहें या सामाजिक नियम, बालक का जब तक मुंडन नहीं हो जाता तब तक उसे जंगल में गाय चराने नहीं जाने दिया जाता था। अब तो हम काफ़ी आधुनिक हो गए हैं, या यूं कह सकते हैं कि अपनी जड़ों से दूर हो गए हैं। नहीं तो हमारे यहाँ भी बालक को मुंडन से पहले ऐसी वैसी जगह जाने नहीं दिया जाता था। खैर, बालक कृष्ण रोज़ अपने परिवार के व पास पड़ोस के सभी पुरुषों को, थोड़े बड़े लड़कों को गाय चराने जाते देखते तो उनका भी मन करता, पर मैया यशोदा उन्हें मना कर देती। कहती, तू अभी छोटा है, थोड़ा बड़ा हो जा, फिर जाने दूंगी। एक दिन बलराम जी को गाय चराने जाते देखकर लाला अड़ गए। दाऊ जाते हैं तो मैं भी गाय चराने जाऊंगा। यह क्या बात हुई, वो बड़े और मैं छोटा। मैया ने समझाया कि दाऊ का मुंडन हो चुका है, इसलिए वो जा सकते हैं। तुम्हारा मुंडन हो जाएगा तो तुम भी जा सकोगे। लल्ला को चिंता हुई, इतनी सुंदर लटें रखें या गाय चराने जाएं। बहुत सोच विचार के बाद उन्होंने सोचा कि लटें तो फिर से उग जाएंगी, पर गाय चराने का इतना आनंद अब मुझसे दूर नहीं रहना चाहिए। वे तुरंत नंद बाबा से बोले, कल ही मेरा मुंडन करा दो, मुझे गाय चराने जाना है। नंद बाबा हंसकर बोले, ऐसे कैसे करा दे मुंडन, हमारे लल्ला के मुंडन में तो बहुत बड़ा आयोजन करेंगे, तब लल्ला के केश जाएंगे। लल्ला ने अधीरता से कहा, आपको जो आयोजन करना है करो, पर मुझे तो गाय चराने जाना है, आप जल्दी से जल्दी मेरा मुंडन करवा दो। मुंडन तो करवाना ही था, अतः नंद बाबा ने गर्गाचार्य जी से लल्ला के मुंडन का शुभ मुहूर्त निकलवाने का आग्रह किया। निकट में अक्षय तृतीया का दिन शुभ था, इसलिए उस दिन मुंडन का आयोजन तय हुआ। आसपास के सभी गांवों में न्योते बांटे गए। हर्षोल्लास से कई तैयारियां की गईं। आखिर आयोजन का दिन आ ही गया। आसपास के गांवों के हजारों अतिथियों की उपस्थिति में भव्य आयोजन हुआ। मुंडन हुआ और मुंडन होते ही लल्ला मैया से बोले, मैया मुझे कलेवा नाश्ता दे दो, मुझे गाय चराने जाना है। मैया थोड़ी नाराज होते हुए बोली, इतने मेहमान आए हैं घर में तुम्हें देखने, और तुम हो कि इतनी गर्मी में गाय चराने जाना चाहते हो।
थोड़े दिन रुको, गर्मी कम पड़ जाए तो मैं तुम्हें दाऊ के साथ भेज दूंगी। लल्ला भी अड़ गए, ऐसा थोड़े ही होता है, मैंने तो गाय चराने के लिए ही तो मुंडन कराया था, नहीं तो मैं इतनी सुंदर लटों को काटने क्यों देता। मैं कुछ नहीं जानता, मैं तो आज और अभी जाऊंगा गाय चराने। मैया ने नंद बाबा को बुलाकर कहा, लल्ला मान नहीं रहा है, थोड़ी दूर तक आप इसके साथ हो आइए, इसका मन भी बहल जाएगा, क्योंकि इस गर्मी में इसे दाऊ के साथ तो अकेले नहीं भेजूंगी। नंद बाबा सबको छोड़कर निकले। लल्ला भी पूरी तैयारी के साथ छड़ी, बंसी, कलेवे की पोटली लेकर निकले। एक बछिया भी ले ली, जिसे हुर हुर कर घेर कर वो अपने मन में बहुत खुश हो रहे थे कि आखिर अब मैं बड़ा हो ही गया। बचपन में सब बड़े होने के पीछे भागते हैं कि कब हम बड़े होंगे, और आज हम बड़े होकर सोचते हैं कि हम बालक ही रहते तो कितना अच्छा होता। खैर, गर्मी भी वैशाख माह की थी और व्रज में तो वैसे भी गर्मी प्रचंड होती है। थोड़ी ही देर में बालक श्री कृष्ण गर्मी से बेहाल हो गए, पर अपनी जिद के आगे हार कैसे मानते। बाबा को कहते कैसे कि थक गया हूँ, अब घर ले चलो। चलते रहे। मैया होती तो खुद समझ के लाला को घर ले आती, पर संग में बाबा थे, वे भी चलते रहे। थोड़ी ही दूर ललिता जी और कुछ अन्य सखियां मिली। देखते ही लल्ला जी की हालत समझ गई। गर्मी से कृष्ण का मुख लाल हो गया था, सर पर बाल भी नहीं थे, इसलिए लल्ला पसीने पसीने हो गए थे। उन्होंने नंद बाबा से कहा कि आप इसे हमारे पास छोड़ जाओ, हम इसे कुछ देर बाद नंदालय पहुंचा देंगे। नंद बाबा को रवाना कर वो लल्ला को निकट ही अपने कुंज में ले गईं। उन्होंने बालक कृष्ण को कदम्ब की शीतल छाया में बिठाया और अपनी अन्य सखियों को घर से चंदन, खरबूजे के बीज, मिश्री का पका पूरा, इलायची, मिश्री आदि लाने को कहा। सभी सामग्री लाकर उन सखियों ने प्रेम भाव से कृष्ण के तन पर चंदन की गोटियां लगाईं और सिर पर चंदन का लेप किया। कुछ सखियों ने पास में ही बूरे और खरबूजे के बीज के लड्डू बना दिए और इलायची को पीसकर मिश्री के रस में मिलाकर शीतल शरबत तैयार कर दिया। साथ ही ललिता जी लल्ला को पंखा झलने लगी। यह सब आरोग कर लल्ला को नींद आने लगी तो ललिता जी ने उन्हें वहीं सोने को कहा और स्वयं उनका पंखा झलती रही। कुछ देर आराम करने के बाद लल्ला उठे और ललिता जी उन्हें नंदालय छोड़ आई।
लल्ला ने गर्मी में गाय चराने का विचार अब त्याग दिया था। औपचारिक रूप से श्री कृष्ण ने गोचारण उसी वर्ष गोपाष्टमी दिवाली के बाद वाली अष्टमी के दिन से प्रारंभ किया और इसी दिन से उन्हें गोपाल कहा जाता है। वर्ष में एक यही दिन ऐसा होता है जब बीज के लड्डू अकेले श्री जी को भोग लगाए जाते हैं, अन्यथा अन्य दिनों में बीज के लड्डू के साथ चिरौंजी के लड्डू का भी भोग लगाया जाता है। कैसी लगी आपको कथा कमेंट सेक्शन में बताएं। वीडियो अच्छी लगी है लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।